प्रसकेलच आपका बहुत बहुत श्वागत है हमारे चैना संसेश प्लेसं में इस वीडियो में हम आपको five important shares के बारे में बताएंगे जो की बहुत बहुत ही बहुत बहुत ही डीटर्ण दिया इंवेस्टर को long term investment में दोस्तों यह है chemical sector से, chemical sector जिसका manufacturing का hub बनते जारा है इंडिया, अने बाले समय में चाइना से जिस तरह से बायकॉट होड़ा हर सारी country, इस तरह से यह जो specialty chemicals है, इस sector का demand और भी इंडिया से ज़्यादा बढ़ सकता है, मदब इंडिया इसका और ज़्यादा export करने वाला country बन सकत है इस sector में, तो manufacturing sector के जो top 5 stocks है, हमारी point of view से उसको बताएंगे, आपके point of view से कौन से top 5 stocks है, आप हमें comment box में अवसा बताएगा, कि आपका top 5 picks chemical sector से कौन से stocks है, दोस्तों पहला है हमारा P.I. industries, P.I. industry long term chart पर देखेंगा कितना बहतरीन है, देखतेंगे जब pandemic situation आया था, इसमे गिरावट आया था, एक हजार रुपया के आसपास ये stocks आया था, फिर से इसमें recovery काफी fast भी और अभी देखतेंगे एक नया high, मतब एक नया pick पे पहुच चुका है ये stocks, 60% का return दे चुका है अपने जो वहाँ पर pandemic situation में गिरावट आया था, वहाँ से, तो देखतेंगे इस चीज का balance sheet देखेंगे, यहाँ पर हम नीचे चलते हैं, money control के website पर, तो March quarter यहाँ पर देखतेंगे, 20 का सारा चीज अपनेट हुच चुका है, तो balance sheet देखेंगे, 25 क्रोड का, 25 क्रोड से ज्यादा है, debt देखेंगे, 507 क्रोड है, debt थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, पिछले सा increase हुआ है, तो काफी बहतरीन कंपणी है, उसके बाद दूसरा है हमारा SRF, SRF भी काफी बहतरीन कंपणी है, इसका आफी current price देखेंगे, 3,000, 3,000, 795 रूपीज है, वहीं PI industry इसका current price था, 1,727 रूपीज, यह सारे stocks काफी बहतरीन, one year में भी बहतरीन रिटन दिया है, और long term म भी काफी बहतरीन रिटन, one year में इसका रिटन देखें, one year में भी देख सकते हैं, one year में है 41%, और long term में देखें काफी बहतरीन रिटन दिया है, यहां से आप यहां से देख लेजे, long term investment में यह और भी बहतरीन रिटन, long term में 33,000% का रिटन, तो कितना बहतरीन रिटन दिया ह SRF, PI Industries भी बहतरी रिटर, SRF भी बहतरी रिटर, PI Industries लोंग टर्म में ये भी काफी बहतरी रिटर, यहां से आप इसका भी देख लेज़े, तो सारे स्टॉक्स का कामपरिशन करेंगे, 2342% PI Industries, और SRF कितना दिया है, 33,000, क्यांकि इसका जो बिजनस है, काफी बिजनस है, SRF का, वहीं इसका बाइले सीट देखते हैं, तो बाइले सीट भी काफी बहतरी है, बाइले सीट पे हम यहां पर मार्च 20 तक, जो है मनी कंट्रोल पर अपडेट हो चुका है, रिजर्व देखें का 4,600 करोर का है, जो के पिछले साल के कंपेर में बढ़ा है, थो के चलते हैं, बुक वैल्यू का बुक वैल्यू देख सकते हैं, काफी बिल्डव हुआ है, नेटकरेंट एसट ये भी थोड़ा सा डिक्रिज हुआ है, और cens बैंकर बुक बैले सेवर्च ईक है लिए थोड़ा सा डिक्रिज हुआ है, उसके बाद हमारा जो अगला स्टौर अ अतुल लिम्टेड भी काफी बहतरीन स्टॉक से 1 year का रिटरन देखेगा तो 1 year में भी अच्छा रिटरन दिया है 23% का 5 years में देखेगा 5 years में भी काफी बहतरीन चार्ट maximum year में देखेगा तो इसमें भी काफी बहतरीन चार्ट क्म प्रिया मित बाइस कि एंधा इंधा है इसका सारी जो केमिका सेक्टर के स्टॉक से उसमें बेहतेरी कंपणि के पास रिजर्व काफी काफी जादा है तो कंपणि के बाइस सीट पर आते हैं तो कंपणि का जो बाइलेंस रीट है इसमें नीचे चलिए तो यहां देख सकते हैं रिजर्ब 15,000 करोड का पिछले साल था मातर 2600 करोड का इस बार कंपनी का रिजर्ब जा पहुचा है 15,000 करोड पर और कंपनी के पास डेप्ट बिलकुल 0 है एक भी रुपया का कंपनी को पर डेप्ट नही सब्सक्राइब नीचे चलते हैं निट करेंट एसर देखेगा 2900 करोड का है जो काफी बढ़ा है नीट करेंट एसर बुक भैलियू अभी जा पहुचा है 1000 करोड से भी उपर तो देख सेंए कितने स्ट्रूंग बालेंस इट है इस कंपनियों का और भी बहुत सारे जो इन्र है कंपनी का उसके बाद जो अगला स्टॉक से हमारा इस सेक्टर से हुआ है आर्टी इंडस्ट्री ये फी इंडस्ट्र को काफी बहतरीन रिटर्न दे चुका है और इसका वन येर का रिटर्न देखे का तो थोड़ा सा कम है नाइन पॉइंट एट वन परसेंट लेकिन मैक्सम मैक्समियर का चार्ट देखेंगा तो भी काफी बहतरीन है इंडस्ट्र देखेंगा फोटी थार्जन परसेंट का रिटर्न दिया है तो काफे बहतरीन स्टॉक्स है ये भी एक मल्टी बाइगर 40,000% का रिटरन दी है लोंग टर्म में और इसका भी बाइलेंस सीट भी काफे बहतरीन है लेकिन इधर थोड़ा सा इसमें मतलब इसके प्रैस में करेक्शन देखने मिला है जो की न्यूज से रिलेटेड है इसमें एक बहुत बड़ी न्यूज आई थी जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे मार्च 20 तक इसका भी बाइलेंस सीट अफडेटेड है रिजर्वे कंपनी पास 2800 क्रूर का जो की पिछले साल की तुलना में थोड़ा सा बढ़ा है फिर कंपनी का डेप देखेगा तो कंपनी का डेप भी थोड़ा सा कम हुआ है पहले 2000 क्रूर का था अब 1789 क्रूर का है और कंपनी का केस और बेंक बाइलेंस डिक्रीज हुआ है दो 233 क्रूर बर्चा है केस और बेंक बाइलेंस जो की पिछले साल की तुलना में थोड़ा सा कम हुआ है थोड़ा सा ने कि बहुत जादा कम हुआ है कम्या है बुक वैल्य कंप़नी का कम हुआ है तो थोरा सिसमें जो निउस है इसका है थोरे से फंडामेंटरस में में भी थोरे थोरे decrease हुए लेकिन का ओबरराल रिजर्ब बढ़ Willie का पा इसमें यે का एक डिमन्ट है जो कस्टमर का ब्रेक हुआ है जो Okayo, यो Lanter andное जिसके कार्ण इसमें काफ़ी मी्ला डिरावट मतलँ काफ़ी क्रेक्शन में इथला का सब्सक्राइधि जिसके का पांच और रिंगे सेर तो अब फरोरा इसेरे देखराई है व तो देखेते हैं कितना बेधरी है hoo one year में रिटण इसका देखेगा 161 परसेंट तु काफी बेहतरी हुए एस में 660 परेटर्न काा रिटर्न तो एक काफी तु कितने बेहतरी हम्पने यह सारे की सारे कंपनियां ङुक अपनेब्ट वरशा से जो कि long term investor को काफी बहतरी return दिया है काफी अच्छा wealth create करके दिया है तो सारे जो stroke से आगे भी बहतरी return दे सकते हैं क्योंकि जो specialty chemicals है इस sector का इंडिया जो एक बहुत बड़ा manufacturing hub बनने जा रहा है जैसे चाइना से और सारी कंटे के tension वरते हैं जैसे उसका trade महां से थोड़ा सा कम होता है तो निश्चित है इंडिया से उसका trade बढ़ेगा और जो इंडिया है और जो इंडिया है chemical sector में export को improve करेगा क्योंकि यहां बहुत जादे बहुत सारी कंपनिया जो है chemical sector में अपना export करें कई सारी कंट्रियों को आपको इसके website पर जाना है detail में पढ़िए कौन से company का business कौन से country में है कौन से company किस sector में business करती है किस sector में company अपने product को sale करती है तो सारी चीज इसके website पर जाए पढ़िए चलिए हम इसके balance sheet को देख लेते है नवीन फ्लोरीन इसका balance sheet इसका जो current price है आप ही देखते है 1681 रूपीज है और इसका balance sheet है उस पर reserve देख लेजिए 1389 क्रूर का है और debt company के पास बिल्कुल 0 है तो company देखते हैं बिल्कुल debt free है उसके बाद नीचे चलते हैं तो case और bank balance 200-100 क्रूर ये भी company का increase हुआ है उसके बाद net current asset ये भी increase हुआ है company का book value देखते हैं काफी अच्छा build up हुआ है तो book value भी company का काफी increase हुआ है काफी सारी चीज़े हैं मतलब काफी fundamental चीज़े हैं जो company का काफी बहतरीन हुआ है तो company के जो है बहुत सारी parameters होते हैं आपको देखनी होते है सासत company के business को देखना है आगे company के business में growth की तरह का है तो नवीन, फ्लोरीन, आर्थी इंडस्टी अतूल लिम्टेर, SRA, PI इंडस्टी ये सारी बहतरीन कंपनियां है chemical sector के कुछ specialty chemicals में काई सारी के जो business है काफी diversified है जैसे आर्थी इंडस्टी specialty chemicals में भी है pharmaceuticals में भी है तो काई सारी diversified business में भी है SRF भी diversified business में भी है मतब काई सारी sector में उनका business है तो अभी जो आर्थी इंडस्टी का current price है 988 रूपिया तो जैसे यहाँ पर आप चाहते हैं तो first installment लगा सकते हैं अगर market में correction आता है तो इसमें भी correction आएगा वही नविन फ्लोडिन अभी जो current price है देखते हैं 1682 रूपिया अगर इसकी बात करें तो इसमें जो गिरावट आया था परेंडिब की वो भी बहुत ही खास था 1080 रूपिज का असपास यह आ चुका था तो इस price पे आता है तो फिर से आप इसमें अपना buying कर सकते हैं क्योंकि इसमें recovery देखते हैं कितनी fast है तो जितने भी strong है जितने भी fundamental काफी strong कंपनी यहां उसमें गिरावट आएगी लेकिन उसमें recovery भी उतनी ही fast होगी उसका बात अतुल limited इसमें भी आप चाहते हैं तो 4000 के नीचे जैसे आता है तो आप इसमें buying कर सकते हैं इसमें गिरावट आया था तो उस समय यह stocks आ गया था 3500 के आसपास तो यह सारी price आपको देखके रखना है 4000 के नीचे आता है तब आपको इसमें buying का अपना opportunity ढूलना चाहिए कि आप इसमें अगर invest करना चाहते हैं तो buy कर सकते हैं SRF इसका भी current price अभी है 3795 रूपीज इसमें pandemic situation में गिरावट जोगा था तो यह stocks आच चुका था 2654 रूपीज तो यह भी 3000 के करीब आता है तो आप इसमें invest कर सकते हैं इसमें investment के strategy आपको बनानी परेगी कि आपको पहले कुछ stock buy करना है फिर जो कुछ समय बाद जैसे हर मन्त जो आपको इसमें stage बना चाहिए कि अगर गिरावट आती है तो buy करें लेकिन जो pandemic situation इस level पर अगर आपको मिलता है stocks आप जीतना चाहिए उतना buying कर सकते हैं मतलब आप अपना investment कर सकते हैं लेकिन company के fundamentals को ध्यान रखें कि company का business जो है परभावी इतना हुआ हूँ company का fundamentals पर को effect ने परता है business पर management पर तो फिर ये आपको नीचे के price पर जब भी मिलता है जो chemical sector कुछ specialty chemicals में कुछ general chemical sector में है और भी काई सारी stocks है तो आपको comment box में बताना है कि और कौन से stocks है जो आपको लगता है इन 5 stocks से बहतर है जैसे बिनाथी और्गेनिक्स है यूपेल हुआ तो काई सारी stocks है जो कि बहतरीन company है chemical sector में तो आपको comment box में बताना है और वीडियो अगर पसंद आ है तो वीडियो को like और share जरूर किजिएगा चैनल पर पहले बार रहा है तो subscribe करके बगल के बैल आकन को दबा लिजिएगा फिर में अगले वीडियो में तब तक के लिए